हेलो इन्वेस्टर्स, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं केबीसी ग्लोबल लिमिटेड के बारे में और साथ ही डिस्कस करेंगे इसके रिगार्डिंग कुछ लेटेस्ट अपडेट्स और साथ ही वीडियो में हम आगे चर्चा करेंगे आने वाले समय में केबीसी ग्लोबल के शॉर्ट टर्म टारगेट्स और लॉन्ग टर्म में इसके क्या टारगेट्स होने वाले। स्टॉक की आज की मार्केट की प्राइस की बात करें तो फिलहाल ये स्टॉक में टू रुपीज़ पॉइंट थर्टीन पैसे पर ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और आज भी स्टॉक में अराउंड थ्री परसेंट का एक डाउनफॉल हमें होते हुए नजर आ रहा है। जहाँ लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी फ्राइडे की बात करें तो फ्राइडे के दिन हमें स्टॉक में एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी, जहाँ से ये stock around two rupees point twenty one पैसे भी गया था, जो कि स्टॉक का जो अपर सर्किट के हमें काफ़ी ज़्यादा नियर देखने को मिला था। लेकिन आज स्टॉक में फिर से हमें एक डाउनफॉल होते हुए नजर आ रहा है। जहाँ पिछले छः महीने की भी बात करें तो पिछले छः महीने से स्टॉक में हमें कोई बड़ी तेज़ी देखने को नहीं मिली। जहाँ पिछले छः महीने में भी स्टॉक ने अराउंड हमें माइनस फिफ्टीन परसेंट के यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न दिए। तो देखा जाए तो स्टॉक काफ़ी लंबे समय से हमें यहाँ पे एक कॉन्सोलिडेटेड जोन में यहाँ पे देखने को मिला है और जब भी स्टॉक यहाँ से अपना रजिस्टेंस ब्रेकआउट करेगा तो स्टॉक में हमें काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी, जहाँ से ये स्टॉक आपको ईजिली शॉर्ट टर्म में फोर और फाइव रुपीज़ के टारगेट्स आने वाले कुछ दिनों में भी दिखाते हुए नजर आ सकता है। केबीसी ग्लोबल की आज की कुछ लेटेस्ट अपडेट्स के ऊपर चर्चा करें तो रिसेंटली पिछले कुछ वीक से आप नोटिस करोगे तो केबीसी ग्लोबल का जो वॉल्यूम है उसमें हमें एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है, जिसके चलते स्टॉक का जो प्राइस है उसमें भी हमें एक अच्छा खासा यहाँ पे मूवमेंट होते हुए नजर आ रहा है। जहाँ पे रिसेंटली कंपनी के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स पे आप नजर डालोगे तो अभी तक स्टॉक के जो क्वार्टर्स के रिजल्ट है वो हमें अप टू मार्क देखने को नहीं मिल रहे, लेकिन काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर हमें केबीसी ग्लोबल का जो क्वार्टर वन का रिजल्ट यहाँ पे देखने मिला, जिसमें कंपनी एक अच्छे खासे नेट रेवेन्यू के साथ एक अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट करते हुए नजर आएगी। और एक बार स्टॉक ने अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट्स में अच्छे नंबर पोस्ट कर लिए तो स्टॉक में हमें काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी, जहाँ से ये स्टॉक आपको ईजिली शॉर्ट टर्म में थ्री एक्स और फाइव एक्स भी होते हुए नजर आ सकता है। तो फिलहाल देखा जाए केबीसी ग्लोबल मार्च के क्वार्टर के पहले around 22 house units hand over की थी, लेकिन जो मार्च के बाद जो कंपनी की सेल्स ग्रोथ है उसमें हमें एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही, जहाँ पे मार्च के बाद कंपनी ने around 99 house units hand over किए और जहाँ पे रिसेंटली केबीसी ग्लोबल को सीआरजे की तरफ से जो 20 मिलियन का जो सब कॉन्ट्रैक्ट भी रिसीव हुआ था, जिसके चलते भी क्वार्टर वन के रिजल्ट्स के ऊपर एक अच्छे खासा नेट रेवेन्यू के साथ एक अच्छा पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ते हुए नजर आएगा। जहाँ पे रिसेंटली जो 20 मिलियन का जो ऑर्डर जो कि इंडियन वैल्यू प्राइस में अराउंड 167 करोड़ का एक काफ़ी बड़ा इसको सब कॉन्ट्रैक्ट मिला, जहाँ पे केबीसी ग्लोबल जो कि करदा इंटरनेशनल की जो सब्सिडरी कंपनी है और हाल ही में केबीसी ग्लोबल ने जो अपना फर्स्ट स्टेप भी एंटर किया अफ्रीकन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के अंदर, जहाँ पे केबीसी ग्लोबल ने अपने जो डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मार्केट्स के ऊपर जो अपने स्ट्रेटेजिक प्लान्स भी पोस्ट किए, जिसके चलते काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि आने वाले समय में आपको केबीसी ग्लोबल ये एक मल्टी बैग रिटर्न्स हंड्रेड परसेंट देते हुए नजर आ सकता है। क्योंकि फिलहाल देखा जाए तो स्टॉक काफ़ी लंबे समय से हमें एक कॉन्सोलिडेटेड जोन में यहाँ पे देखने को मिल रहा है और जब भी स्टॉक यहाँ से अपना रजिस्टेंस ब्रेकआउट करेगा तो स्टॉक में हमें काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी।
और फिलहाल देखा जाए तो स्टॉक में हमें कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी नज़र आ रहे हैं, कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स भी नज़र आ रहे हैं। कंपनी की नेगेटिव पॉइंट्स यही है कि कंपनी की जो प्रमोटर होल्डिंग है वो डे बाय डे काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे कम होते हुए नजर आ रही है। लेकिन साथ ही कंपनी के कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स के ऊपर चर्चा करें तो कंपनी की जो नेट रिजर्व है वो हमें काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। जहाँ मार्च 2022 में आप नज़र डालोगे तो कंपनी की जो टोटल रिजर्व्स थे जो कि अराउंड हमें 78 करोड़ देखने मिले, जो कि मार्च और सितंबर क्वार्टर में आते आते करीब साढ़े आठ सौ करोड़ के करीब हमें देखने को मिले, जो कि आपको किसी दूसरे पेनी स्टॉक में यहाँ पे देखने को नहीं मिले। तो ये स्टॉक का एक सबसे बड़ा यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट नजर आ रहा है। और जैसे कि आने वाले कुछ दिनों के बाद हमें इंडिया में जो बजट 2024 यहाँ पे देखने को मिलेगा, जहाँ इस बजट में government of India infra sector पे हमें काफ़ी ज़्यादा फोकस करते हुए नजर आएगी। और जैसे कि केबीसी ग्लोबल भी हमें डेवलपमेंट और इंफ्रा सेक्टर के काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट्स अपने हाथ में लेते हुए नजर आए, तो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि बजट के बाद हमें स्टॉक में भी एक अच्छी खासी यहाँ पे रैली देखने को मिलती हुई नजर आ सकती है। तो जो फिलहाल केबीसी ग्लोबल में फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं वो डेफिनेटली कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी अंडर वैल्यू प्राइस और काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस पे ये आपको स्टॉक यहाँ पे मिलते हुए नजर आ रहा है, जो कि 100% आपको आने वाले कुछ दिनों के अंदर एक अच्छे खासे टारगेट्स यहाँ पे दिखाते हुए नजर आ सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। केबीसी ग्लोबल में जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट या जैसे कोई लेटेस्ट न्यूज़ होगी तो आपको हमारे चैनल पर सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते अगले वीडियो में, thank you. तो आज के लिए बस इतना ही। केबीसी ग्लोबल में जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट या जैसे कोई लेटेस्ट न्यूज़ होगी तो आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते अगले वीडियो में, thank you.